हलो एवरिवान सो नाव वी आर गोईंग तु डिसकस अप्लिकेशन आप मीजोमेरिक एफेक्ट और इस लेक्षर में हम लोग डिसकस करेंगे मीजोमेरिक एफेक्ट के बेसिस पर बेंजायल कार्वोकाटायन और बेंजायल एनायन की स्टिविल्टी को कैसे एक्स्प्लेन करते है लास्ट डिसकसन में हम लोग ने देखा था कि मीजोमेरिक एफेक्ट होता क्या है और मीजोमेरिक एफेक्ट के बेसिस पर प्लस एम आप्लिकेशन आफ मीजोमेरिक एफेक्ट सबसे पहला अप्लिकेशन जो है वो है कि इस्टेविल्टी आफ बेंजाइल कार्बोकाइन आप सभी को मालूम है कि जो बेंजाइल कार्बोकाइन है और रिजोनें से स्टेवलाइज होता है इसको हम लोग प्ह-C-H-2-plus से भी लिख देता है अप्धा और आपको मालूम है कि बेंजाइल कार्बोकाइन ऐसे रिजोनेंस हो करता है इस प्लस को इसने इलेक्ट्रान दे दिया तो पहला रिजोनेटिंग इस आप निए अप्रि जैद पर इलेक्टरान हमेशा पॉजिटिव चार्ज की तरब मूब करेगा आप देखो जैसे प्लस को इलेक्टरान चाहिए तो इलेक्टरान इधर आ गया और रिजोनेंस से आपको मालूम है हमेशा अल्टरनेट पॉजिशन पर चार्ज का ट्रांसफर होता रहता है तो अब देखे फ इस तुदिघ्टरास तयां चार्ज का इमाउटं कम होता जा रहा मीन इस श्टेविल्टी वड़ती जा रहे हैं अब बेंजाइल कार्भी कार्भीकरत ाम ai पहां प्लस एक बढ़ीन में डिवाइड हो रहा था यहां प्लस दो बेंजीन उड त्वाइब होगा ठीक है और यहां प्लस 3 बंजीन में डिवाइब कि यह चार्ज चार्ज ज्जगे डिवाईब हुआ था रिंग के अंदर तीन जगे 1 2 3 तो चार्ज यहां 1 से 1 और यह जद्धी एशज बहुती कम हो गया ओर यहां इस रिंग में तीन जगे divided होगा इस रिंग में तीन जगे डिवाइड होगा और एक ही यह तो यहां चार्ज 1.7 हो गया और इसमें यहां पर 3,36,39 और एक उरिजनल तो 1.10 हो गया तो चार्ज का माउंट यहां सबसे कम यह highly इस्टिबलाइस यह रिवीजन था जो आपने रिजोनेंस पढ़ा अब मीजोमेरिक एफेक्ट के बेसिस पर बिंजाइल कार्बोकेटाइन की स्टिबिल्टी को कैसे एक्स्प्लेन करेंगे कैसे बढ़ेगा कैसे घटेगा चलिए उसको ध्यान से देखते हैं कि एक्जामपल म पर ओएच्छ लगा है इसके मेटा पर भी लगा है सब्सकरी ओएच कि इसके पैरा पर लगा है ओपर पर लोन पर यहां भी कि पैरा पर भी लगा है तो प्लस और पर भी हमने ऊच लगा दिया जिसमें ऊपर लॉन पर अर यह सिंपल बें जयल का अब हमें इन चारों में रिलेटिव इस्टिवल्टी का कमपेरिजिन करना है प्लस को इलेक्टरान चाहिए तो जो है ज़रा ध्यान से देखें आप ने इसको इलेक्टरान दिया एसे और यह electron यहां आगया आपको देखे structure ऐसे मिल गया दिसे ही as true double bond ऐसे Vinaya पर कि और क्टेट किम्पलीट हो और किया और सबसे इंपोर्टेंट चीज़ है कि ऑप्टेट कि ऑप अभे आपकलो यहां यह प्लास एक अढ़ेट ने है नियुक्त को बढ़ा दिया सचेश की हए अब मिथ इसको देगा इये यह आगया , यहा अगया। आप देखेगे hahaha इसे बढ़ गए इस चेटीश के डेवल बोगोगे डेखे इस आप हम भी कस धीडवल बड़ काल ओ पर ऑगया प्लस इस правильно एक सब्सक्राइब चैनल यहां लोण पेर दे रहा है related यहां यहां यह अगया और यह सब्सक्राइब यह नहीं जा पारा यह यहां प्लस हम का को रोल नहीं रहा सबस् expansion कोई रोल नहीं रहा है अब देखिए इलेक्ट्रान यहां जाई नहीं रहा ह्ति ऑपर ब्लस के पास नहीं जा रहा है कि अच्छा एक चीज आप जानेंगी कि जो है मसकी होता हैं मसक उर्टी बिस्टैंस पर डिपेंड़ेंगि नहीं diferentes फोता है iEffect distance dependent था, 3 करबन तक आते यह आते iEffect खतम, पर MEffects conjugation होता रहेगा तो लगातार MEffects में इलेक्तानों का complete transfer होता है, तो MEffects होगा, तो complete transfer होगा, तो distance dependent नहीं करता है, अमैसा ध्यान रखेंगे, MEffects distance independent होता है, चाये plus M हो, चाये minus M हो, अब प्लस एम ने इसकी स्टिविल्टी बढ़ा दी इसकी बढ़ा दी दोनों की सेम मांट में बढ़ा दिया यहां भी प्लस एम ने बढ़ा दिया और यहां भी प्लस एम पावर सेम हो जाता है तो आई एफेक्ट को कंसीडर करते हैं तो कि अब प्लस एंब से तो इस्टिविल्टी सेम होगे लिकिन कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होगा उस डिफरेंस को माईफेक्स से देख लेते हैं कि क्या डिफरेंस है के अब ओजो है ना ओफ एच एलेक्ट ओफ एलेक्ट्रो निगेटीवै ऐलेच माइनस आई ग्रूप कई और माइनस आई ग्रूप कटायन की स्टिविल्टि को डिक्रीज करता है तो प्लस हमने बढ़ाया और माइनस ऐ ने ठोड़ा सा घटा दिया बट माइनस यहां मैक्सिमम है और यहां तो सिर्फ माइनस आई ही लगेगा यहां से सिर्फ माइनस आई ने घटाया और यहां माइनस आई लगेगा ही नहीं तीन कारबन तक आते आते आई फेट खतम हो जाता है प्लस के बगल में 1 2 3 यहां पर आते आते आई खतम हो गय आप इन सोटाए क्यों होता है एक दम दोड़ेत में यह नहीं नहीं तो अगर मैं स्टेविलटी की बात करूं तता सबसे औहरें कि ळाई से पैरा वाला हो गया यह पैरा था it मेटा था यह अर्थो था भरा के बाद रर्थो के बाद बैंजाईलं का कहीं से डिख रीज हुआ लिशर बारिशों शूंद रिखी प्राइब के बाद बाड़ परिसका इस एम बढ़ा माइनस एंपर इसमें माइनस एक दम नहीं लगा स्बेगे हैं तो तो आम थीक है यह ध्यान रखेंगे जब M effect दो जगा समान हो जाएं जैसे कि आर्थो और पहरा में तो हम I effect को consider कर लेते हैं अब आप कहेंगे I effect plus I होगा कि minus I होगा यह कैसे जानेंगे तो I effect जो item जुड़ा हुआ है जैसे यहां रिंग से डारेक्ली जुड़ा है तो और इलेक्रो नेगेटिव है तो जाहिर से बात है माइनस आई होगा लेकिन डॉमिनेंट कौन होगा प्लस M की माइनस आई तो आप कहेंगे क्यों लिya तो आई इसलिए लिया तो और दोनों की स्टिविल्टी प्लस एंप्लस एम पालो जाता है इसलिए आर्थो पैरा की स्टिबिल्टी में डिफ्रेंसियेट करने के लिए आइफेक्ट लेना पड़ेगा पैरा में आइफेक्ट नेगलेजबल हो जाता है तीन कारवन के बाद आइफेक्ट फिनिस दूसरा एक्जामपल लेंगे और क्लियर्टी आ जाएगे यहां देखिए एन पर लोन पेर एन ने इलेक्ट्रान दे दिया इसने प्लसम पावर से बढ़ा दिया यहां तो प्लसम लगेगा नहीं यहां भी प्लसम ने बढ़ा दिया प्लसम जितना आर्थों का बढ़ायागा उतना पहरा का बढ़ायगा आइफेक्ट लेंगे अब आई एफेक्ट एन пон온प देखैंट 1 छोड़ा है लगेट्रो नेगेट़ेंटवैस सान फिन सवय यहां नतौन फहिन नहीं है खतम नेगलेजबल डिस्टेंस ज्यादा होगे यह आर्थो था यह मेटा था और यह पैरा था और यह बेंजाइल था अब आप से बोला जाए कि इन चारों में इस्टिविल्टी का आउर्डर बताएं तो आप देखिए सबसे यह इस्टिविलाइज हो गया पैरा पै देखिए नोटू जुड़ा है आर्थो मेटा पैरा पर नोटू जो विड्रॉइंग ग्रूप में जो पहला इस्ट्रक्चर बना है उसमें आपको समझा रहा हूं ध्यान से देखिएगा यह सी एस्टू पर ब्लस है यह नोटू है नोटू एक माइनस एम ग्रूप है दिस पुल्स अगल बगल आ गया और बंसने अधा और यह चृस्ट अब कोंड़ार मिल्टी ज्यादा किसंकी कम बताएं चरू इसने माइनस मैम से इस्टे विल्टी कोटेश कर दिए कि यहां तो माइनस माइनस एम पबल लगेगा नहीं क्योंकि मेन प्योव सन पर एंफेड कोई बीदित आहीं होता है यहां भी माइनस अदिया का यहां Sun generating आप है कि अब जब याइनमेफ तो आइफेक्ट लेखते हैं अब अपनेफर का ऑइनेचर निओ दो का मैणने इस थे हिए मैंने से घुनदी को डिक्रीश किया मैं आपniest ग्राइब एक मार CAS ने किस कर दिए और यां तुम माइनस माइनस में माइनस में यहां माइनस माइनस बीटा खटा पर सबसे ज्यादा तो सब सबसे ज्यादा सबसцевिलाइज बेंगे बंशाइल के बाद मिट हैं कि एक लिज स्टिविल्टी आर्थों की माइनस ज्यादा घटाएगा माइनस आई कम घटाएगा यहां तो एम लगी नहीं रहा है माइनस आई लग रहा है इसका बहुत ही कम घटा इन दोनों का ज्यादा घटा बट इन दोनों में इसका ज्यादा घटा क्योंकि हम माइनस आई भी घटा र तो हीपख्र काम जुकेशन पर व ot करता है है कि अ कि crashing शिर्फ पर भी लगता है तो में प्लस ेट को बढ़ा दिया है ज़िए हम प्लस हम बस लें नहीं नहीं पर न हेसली में प्लस हम बढ़ा दिया अप सिर्फ एप्लेशिंशltryर इंडिपेंडेंट होता यूद आ इ страш अ तो नहीं पहरा कभी बढ़ेगा कई जगा प्लस एच को प्लस है में लिखते हैं पर हाइपर कांजूगेशन का है इसलिए मैं प्लस है लिख रहा हूं अब सी जब दोनों सेम हो गया तो आई एफेक्ट देखेंगे सी प्लस आई प्लस आई यहां मैक्सिमम क्योंकि आई फेक् पढ़ा दिया और यहां प्लस आये तो लगेगा नहीं यह बेंजाइल अब इनमें इस्टिविल्टी का आउर्डर पूछा जाए तो हाइपर कांजूगेशन और इंडक्टिव फेक्ट में डामिनेंट कौन तो आप कहेंगे हाइपर कांजूगेशन और इंडक्टिव में प्लस एच प्लस आई दोनों ने बढ़ाया तो सबसे आदा इस्टिविलाइज आर्थो आर्थो के बाद पैरा पैरा के बाद मेटा बेंजाइल का एकदम नहीं बढ़ा तो बेंजाइल की स्टिविल्टी सबसे कम उमीद है सबको समझ में आ गया होगा कि दिस इजाओ वी कैन कंपेर इस्टिविल्टी आफ वेरियस बेंजाइल कार्वुकाटायन बिद रहल पाफ एम एफेक्ट एन एचेफेक्ट moving towards some more examples अब आप देखें यहां plus cs3 जुड़ा है तो hyperconjugation होगा plus h power so होगा पर यहां पर 3 alpha hydrogen है hyperconjugation यहां ज्यादा होगा यहां पर 2 alpha hydrogen है hyperconjugation होगा बट कम होगा यहां एक ही alpha hydrogen है hyperconjugation यह pluss तो alpha hydrogen से होता है और बेंजीन से जुड़ा पहला कार्वन यह alpha carbon यह alpha carbon यह alpha carbon और यह alpha carbon यह जीरो अलफा कार हाइड्रोजन hyperconjugation minimum तो इसकी stability सबसे कम यहां देखिए यहां 3 alpha hydrogen हमने आपको hyperconjugation के दवरान बताया था यहां 0 alpha hydrogen यह सिर्फ प्लस i power से stability बढ़ाएगा यह pluss से बढ़ाएगा हमने आपको बताया था hyperconjugation सिर्फ hydrogen से होता है उसके isotope deuterium यह ट्रिटियम से एकदम नहीं होता है है ठीक है यहां भी देखिए CS3 CD3 अभी M है तो यहां पर सिर्फ प्लस i power लगेगा मेटा पोईशन पर सिर्फ प्लस i power ही लगता है मेटा पोईशन पर hyperconjugation या M effect का कोई रोल नहीं होता है और CS3 और CD3 में प्लस i power CD3 का ज्यादा है तो अब यह ज्यादा इस्टेविलाइज हो जाएगा और अगर अपने को इन सब में स्टेविल्टी का कमपैरिजिन करना है तो आप देखे सब प्लस हैं सबको इलेक्ट्रान चाहिए ensure लोन पेरो पर दो लोन पेर झाय कर यह भी इने इस टू से देगा यह फ्लस से देगा पर एनस्टू का प्लसम ज्यादा है एन बेटर डोनर है ओ से क्योंकि एन की लेक्ट्रो नेगटिविटी कम है तो इस इस दर डिक्रीजिंग और आफ इस्टेविल्टी एफ ने माइनस आइस से घटा दिया सी योचो ने माइनस एम से घटा दिया और नोटू ने माइनस एम से घटा दिया और माइनस एम पावर जब आपको बताया गया था बताया गया था माइनस एम पावर नोटू का सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा स stability compare करनी हो now second application is the stability of benzyl anion anion owlrady elektron rich है इसको elektron की जरुरूरत नही है but n electron इसको ऐसे दे रहा है electron के पास electron तो दोनों में repulsion होगा तो plus m power स्थिवलय्टी को गटा निया, यहां भी हैज से सके इलेक्टरान देगा, है इलेक्टरान के पास इलेक्टरान जाएगा रिपल्सन व्लस हम नने यहां वह मल्अ बीचल को रोल नहीं नहीं होता है अब जब M effect ने इसका और इसका same amount में घटा दिया, आप I effect देखेंगे, अब NH2 ring से N जुड़ा है, N electronegative, यानि minus I, minus I, यहां maximum है, और minus I, N9 की stability को बढ़ाता है, यहां भी बढ़ा दिया, और यहां तो इसका कोई roll ही नहीं रहा, distance ज्यादा होगे, लेकिन आप से पूछा जा है, कि plus M, ज्यादा decrease करेगा, कि minus I, ज्यादा बढ़ाएगा, तो आपका क्या answer होगा, आपका answer होगा, वही M, ज्यादा घटाएगा, क्योंकि M, dominate करता है, ठीक है, I effect की ज़रूरत इसलिए पड़ी, क्योंकि आर्थो और पहरा, दोनों में same amount से घट गट गया था, अब अगर इसका decrease हुआ, बट इसका थोड़ा सा और बढ़ गया stability, plus minus I से इसका नहीं बढ़ा, तो इसके बाद आर्थो और सबसे कम stabilize पहरा, आर्थो पहरा की दोनों की plus M से decrease हुआ, लेकिन minus I ने इसको थोड़ा सा इसकी stability बढ़ा दी, पहरा में minus I लगा ही नहीं, तो ये पहरा से relatively ज देखें, यहाँ नोटू लगा है, अब देखें, यह माइनस ऐसे जाएगा, और यहाँ आएगा, और यहाँ जाएगा, माइनस एम पावर ने stability बढ़ा दी, यह वाला माइनस यहाँ आगया, माइनस कार्बन से oxygen पर आगया, मोर इलेक्ट्रो नेगेटिव एटम पर आगया, इस्टिविल्टी बढ़ गई, यहाँ तो एम एफेक्ट लगना नहीं, और यहाँ भी माइनस एम से इस्टिविल्टी बढ़ गई, देखिया, इसने इसको इलेक्ट्रान दिया, यह यहाँ आगया, यह यहाँ आगया, यहाँ का माइनस यहाँ आगया, कार्बन का माइनस ओ आगया बढ़ए साइमाने बढ़ा दोनों की सेम अभी और आप से पुछा जाए लहां कि माइगे तो आपके माइनसफी अब ज्यादा बढ़ाएगा सबसे आदा इस्टेवलाइज आर्था आर्थों के बाद पैरा पैरा के बाद मिता सबसे कम इस्टेवलाइज बैं जाय जाई आब इन दोनों में देखिए और यहां तो प्लस H लगना नहीं है यहां भी प्लस H ने घटा दिया अब प्लस ह से दोनों का सेम इमांड में घट गया अब आई एफेक्ट देखेंगे कि यह अगेन यह यह थोड़ा सा गटा दिया और यहां तो प्लस ही लगे लगे नहीं अब इन तीनों की stability घट रही है बेंजाइल की नहीं घट रही है या नहीं यह बेंजाइल मतलब यह है तो सबसे ज़्यादा इस बेंजाइल अब आप से बोला जाए hyperconjugation ज्यादा decrease करेगा कि आई effect तो आप कहेंगे hyperconjugation तो इन दोनों का ज्यादा इसका उतना decrease नहीं हो रहा है तो बेंजाइल के बाद मेटा मेटा के बाद पहरा आर्थो का तो बहुत ज्यादा से बीक्रीज हुआ प्लस इस से भी डिक्रीज हुआ तो आर्थो लिस्ट स्टेबलाइज इस तरह से कर लेंगे कुछ कंच जामपल और जिससे आपकी और डियल्टिग आ जाए अ लिए हम्माइनस का रीड Holz माइकसम मं ज्यादा डिख्रीज केस्ट प्लस हैच हां मीनिमम में कम डिक्रीज करेगा मोयु lonely क्सी स्ट्री फ्लसुस्ण लगव करेंगा न शी क्रिजी फ्लस इस इन आयरेगा यहतना इसने ज्वर्थ कर दिया और अगर इन सब की बात करें तो आप देखे NO2- M power है, NO2- M power ने इसकी stability को बढ़ा दिया देख्यों कियों minus ऐसे electron जाके देखे O पर आगया, और minus I इसका maximum है यहाँ भी minus M ने बढ़ा दिया F ने minus I से बढ़ा दिया N पर तो lone pair, यह electron ऐसे देगा यह होँ जाएगा और यहाँ जाएगा रिपल्स индोग में रिपल्स थिया प्लस carbocation and benzyl anion with the help of mesoameric effect in the next class we will discuss how M effect and I effect both govern the acidity of benzoic acid phenol as well as basicity of aniline and its derivative इस लेक्षर में इतना ही थांक्य। वेरी मच्च